बस्पा सुप्रीमो मायावती ने हाल ही में कुछ ऐसे फैसले लिये हैं जिसके बाद सियासी गलियारों में चर्चाओं का माहौल गर्माता नजार आ रहा है आज एक तरफ जहां मायावती ने अपने भतीजे को अपना उत्तराधिकारी घोशित किया तो वहीं बीते दिन बस्पा ने सांसत दानिश अली को पार्टी से निकाल दिया था इसे बस्पा की 2024 को लेकर तैयारी के तौर पर देखा जा रहा है ऐसे में मायावती के इन फैसलों के बाद तमाम पार्टियां बस्पा पर आकरामक नजर आ रही है समाजवादी पार्टी के सांसाच शफीकूर रह्मान बर्क ने भी मायवती के फैसलों पर कई सवाल उठाए है उन्होंने कहा कि आकाश आनंद अगर मायवती के पाबंद रहे तो पार्टी में कोई तबदीली नहीं आएगी उन्हें मायवती की बातों को मानना पड़ेगा कि शायद जादे कोई तबदीली नहीं है इनके बनाने से भी तो वो इतने आजाद नहीं होंगे कि सब काम अपनी खुद कर सकें फिर भी मश्रा उन्हें अपनी मायवती से ही लेना पड़ेगा तो जब मायवती का मश्रा राह शामिल होगी तो वो उसकी दाहे पर भारी होगी बाराल उनको मानना पड़ा गा जो मायवती कहेंगी तो इसलिए जादे तबदीली इस महाल में मुझे उमीद नहीं पड़ती कि कर सादे तबदीली उनके हालाग में आएगी शफिकूर रह्मान बर्क यही नहीं रुके, उन्होंने दानिश अली को पार्टी से निकाले जाने को लेकर भी प्रतिक्रिया दी है. उन्होंने कहा है कि मायावती दानिश अली से पहले से ही नाराज थी. इस अधर में हमको इसमें कोई दखल नहीं दे सकते हैं. नहीं जिससरा थे भार्टी दा पार्टी की सालसर में उन्हों सुप्या बस्तलूबी की, तब इनका कोई रेक्शन ही आया, अचानर उनको पार्टी से घटा दिया रहा है, दानिश अली को. यह तो अब उनके दूरी मामलात हैं, उनको एक्शन क्यों लिया उन्होंने, इतनी मिजेट या इस आने वाले अलक्षन से पहले ही उन्होंने एक्शन क्यों ले लिया, यह तो अब उनकी परसनल पालिसी का तालुख है, परहल हम तो उसमें कुछ नहीं कह सकते किस वह से. तो सपासांसत शफीकुर रह्मान बर्क ने मायवती के फैसलों पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है मायवती 2024 के लिए अब क्या रणनीती बनाने वाली हैं इस पर सब की निगाहटी की हुई है संबल से अभिनव माथूर की रिपोर्ट यूपी तक